Hello friends, welcome back to my Seema food hut channel. तो मैं सीमा सिंह आज मैं बनाने जा रही हूँ लोगों की फेवरेट गाजर का हलवा। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं।
तो हलवा बनाने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है और हमने गाजर 500 ग्राम गाजर हमने लिया है, जिसे मैंने ग्रेट कर ली हूँ। तो मैंने सारे गाजर कढ़ाई में डाल दी हूँ। तो इसे हमें भूनना है और इसे हमें 10 मिनट हमें इसे भूनना है। तो देखिए हमारा गाजर भुन गया है। तो अब मैं इसमें दूध डाल दूँगी। दूध हमने एक लीटर लिया है। देखिए हमने मलाई वाली दूध ली है। तो मैं इसमें पहले आधा दूध डालूँगी। हमने हाफ लीटर इसमें डाल दिया। अब इसे अच्छे से चला लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें मैं बचे हुए दूध को भी डाल दूँगी। तो हमने टोटल एक लीटर इसमें दूध डाला है। तो जब तक हमारा दूध पक रहा है तब तक मैं ड्राई फ्रूट्स काट लेती हूँ। तो ड्राई फ्रूट्स में हमने बादाम, काजू और किशमिश ली है। बादाम को मैंने स्ट्रिप्स में काट लिए हैं और काजू के छोटे-छोटे पीसेस बनाए हैं। तो देखिए हमारा दूध कितने अच्छे से उबल रहा है और इसमें गाजर भी पक रहा है। दूध हमें रिड्यूस करते करना है। दूध हमें रिड्यूस करना है और इसे मावे के फॉर्म तक ले जाना है। तो अभी हमारी कढ़ाई पूरी भरी हुई है। देखिए दूध रिड्यूस होके अब आधी कढ़ाई हो गई और इसमें गाजर भी अच्छे से पक गया है। तो हमें इसे और अभी इसे रिड्यूस करना है। तो ये गाजर का हलवा मैंने किसी से सीखा था, जिसे मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो हम इस स्टेज पे अब मैं इसमें चीनी डाल दूँगी। दूध हमारा लगभग आधा सूख गया है। इस समय मैं चीनी डालूँगी। चीनी हमने 100 ग्राम लिया है, आप इसकी मात्रा को बढ़ा सकते हैं। और जब चीनी डालने के बाद दूध इसमें कैरमलाइज होगा और दूध इसके कलर को चेंज करेगा। देखिए इसका कलर अब चेंज हो गया है और हलवा भी लगभग आधा इस पक गया है। तो इसे हमें चलाते हुए पकाना है। तो अब मैं इसमें घी डाल दूंगी। तो घी हमने तीन चम्मच डाला है। देखिए तो तीन, तो हमारे हमने इसमें तीन चम्मच घी डाला और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए अब ये मावे के फॉर्म में अब आ गया और इसे हमें भूनते हुए चलाना है। तो हलवा अच्छे से भुनेगा तो इसमें टेस्ट और फ्लेवर आएगा।
तो अब इस स्टेज पे मैं ड्राई फ्रूट्स डाल दूँगी। ड्राई फ्रूट्स में मैंने किशमिश डाल दिया, थोड़े से कटे हुए काजू और थोड़ी सी कटे हुए बादाम। तो इसे मैं अच्छे से अब इसमें मिक्स कर दूँगी। तो हमने अच्छे से इसे मिक्स कर दिया। तो इसमें मैं अब इसमें थोड़ी सी इलायची डालूँगी। तो देखिए मैंने इसमें हाफ चम्मच कुटी हुई इलायची डाल दी और इसे हमें भूनते हुए थोड़ी देर पकाना है, करीब 10 मिनट। देखिए अब इससे इसका मॉइस्चर थोड़ा रिलीज़ हो जाएगा और ये अच्छे से भुन जाएगा। भुनने से इसकी खुशबू अच्छी आएगी। तो इसके अभी बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। देखिए हमारी अच्छे से भुन गई है। तो अब मैं फ्लेम को ऑफ कर दूंगी। ये इसे टोटल बनाने में मुझे एक घंटे का समय लगा। तो अब मैं इसकी प्लेटिंग करती हूँ। देखिए हमारा दूध देख देखिए हमारा गाजर कितना डिलीशियस और यमी लग रहा है देखने में। इससे बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा है। बन गई ना हमारी लोगों की फेवरेट गाजर की हलवा। तो फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी वीडियो अगर अच्छी लगे तो मुझे subscribe करें, Like और शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और नीचे मेरा Instagram हैंडल फ्लैश हो रहा होगा, वहाँ भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो thank you for watching my video.